आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को अपना एप पर से एकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट करने का तरीका बताऊंगा जिससे आप लोग असानी से अपना एप पर से अपने एकाउंट को हमेशा के लिए असानी से डिलीट कर तक देखें बिल्खुलskip ना करें तो चलिए मैं लिए चलता हूँआ फिो स्क्रीज पर शूट अपना एक पर से अपने एकाउंट को हमेशा के लिए delete करने के लिए सबसे पहले अपना एप को open करें तो चलिए open कर लेते हैं open करने के बाद थोड़ी देर wait करें तो चलिए wait कर लेते हैं wait करने के बाद इस तरह से interface खुल कर आएगा interface खुलने के बाद अब आप सबसे नीचे की और राइट साइड में कॉर्णर के पास नजर आ रहे है प्रोफाइल वाले ओप्सन पर किलिक करें तो चलिए किलिक कर देते हैं किलिक करने के बाद इस तरह से इंटरफेस खुल कर आएगा इंटरफेस खुलने के बाद यहाँ पर आपका प्रोफाइल नजर आने लगेगा अब आप स्क्रीन के बीचो बीच राइट साइड में नजर आ रहे थ्री डॉट पर किलिक करें तो चलिए किलिक कर देते हैं किलिक करते ही इस तरह से नीचे से विंडो खुल कर आएगा विंडो खुलने के बाद यहाँ पर दो ओप्शन्स देखने को मिलेगा तो आप दूसरे नंबर पर नजर आ रहे डिलिट प्रोफाइल वाले ओप्शन पर किलिक करें तो चलिए किलिक कर देते हैं किलिक करते ही फिर से इस तरह से इसक्रीन के बीचो बीच विंडो खुल कर आएगा तो आप नीचे की और लेफ्ट साइड में नजर आ रहे यस वाले ओप्शन पर किलिक करें तो चलिए किलिक कर देते हैं किलिक करने के बाद फिर से इस तरह से विंडो खुल कर आएगा विंडो खुलने के बाद यहाँ पर भी दो ओप्शन्स देखने को मिलेगा फाइनली एकाउंट डिलीट हो चुका है फ्रेंड्स इन सभी तरीके को इस्तेमाल करके आप भी अपना एप पर अपने एकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं फ्रेंड्स मेरी यह जानकारी कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो लाइक कमेंट और सेर करें साथ ही जो हमारे इस चैनल में नए हैं सब्सक्राइब करें और बेल आइकुन को दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली नए वीडियो की निटिफिकेशन आप लोगों के पास आती रहें तब तक के लिए बाए मिलेंगे अगले वीडियो पर